हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल student elite में। ये हमारा हिंदी का मॉक टेस्ट नंबर फोर है, जिसमें टोटल थर्टी क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए लोग वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। निशा, आपको बताना है कि निशा का पर्यायवाची क्या होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यामिनी। और निशा के अन्य पर्यायवाची शब्द की बात करें तो वो हो जाएगा छाया, रैन, रात, सरवरी इत्यादि। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर एक वाक्य लिखा गया है, परीक्षा की प्रणाली को बदल देना चाहिए। इस वाक्य को तीन भागों में बांटा गया है। आपको बताना है कि किस भाग में त्रुटि है या फिर ऑप्शन नंबर डी ये जो वाक्य है वो त्रुटि रहित है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी त्रुटि रहित। परीक्षा की प्रणाली को बदल देना चाहिए, ये बिल्कुल सही लिखा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित पद में कौन सा रस है? उलट नाम जयत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। आपको बताना है कि यहाँ जो पद लिखा गया है इसमें कौन सा रस है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भक्ति रस। दिए गए पद में यहाँ पर भक्ति रस है। भरत मुनि ने आठ ही रस माने हैं, शांत रस नौवां रस माना गया है और दसवां रस वात्सल्य एवं ग्यारहवां रस भक्ति रस माना जाता है। दिए गए पद में ईश्वर की अनुरक्ति और अनुराग का वर्णन है, इसलिए दिए गए पद में भक्ति रस होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। धरा, आपको बताना है कि धरा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी धरती। धरा का पर्यायवाची हो जाएगा धरती। और धरा के अन्य पर्यायवाची शब्द की बात करें तो वो हो जाएगा वसुधा, जमीन, पृथ्वी, भू, भूमि, धरनी, वसुंधरा, रत्नगर्भा इत्यादि। अगला प्रश्न देखते हैं, नीचे लिखे वाक्य के लिए एक शब्द बताइए। अवसर के अनुसार बदल जाने वाला। अवसर के अनुसार बदल जाने वाले के लिए एक शब्द हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अवसरवादी। अगला प्रश्न देखते हैं, नीचे लिखे वाक्य के लिए एक शब्द बताइए। युद्ध की इच्छा रखने वाला। युद्ध की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए युयुत्सु। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित शब्द का विलोम शब्द का चयन करें। रोष, आपको बताना है कि रोष का विलोम क्या होगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी खुश। रोष का विलोम हो जाएगा खुश। और रोष के अन्य पर्यायवाची शब्द की बात करें तो वो हो जाएगा कोप, अमर्ष, कोह, प्रतिघात इत्यादि। अगला प्रश्न देखते हैं, आधे अधूरे नाटक के रचनाकार कौन है? आधे अधूरे नाटक के रचनाकार कौन है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Mohan Rakesh.
यह मध्यवर्गीय जीवन पर आधारित एक नाटक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित शब्द का विलोम शब्द का चयन करें। अनुपम, आपको बताना है कि अनुपम का विलोम क्या होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुरूप। अनुपम का विलोम हो जाएगा कुरूप। और अनुपम के पर्यायवाची शब्द की बात करें तो वो हो जाएगा अपूर्व, अतुल, अनोखा, अद्भुत, अनन्य इत्यादि। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित मुहावरे का सही अर्थ दिए गए विकल्प में से चुनिए। आस्तीन का सांप। आस्तीन का सांप, इस मुहावरे के लिए आपको सही अर्थ चुनना है कि क्या होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विश्वासघाती। आस्तीन का सांप मतलब विश्वासघाती। अगर हम इसे वाक्य में प्रयोग करें तो मोहन का मित्र ही आस्तीन का सांप निकला। अगला प्रश्न देखते हैं। नगर प्रवेश में कौन सा समास है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तत्पुरुष समास। नगर प्रवेश का अगर हम लोग समास विग्रह करेंगे तो वो हो जाएगा नगर में प्रवेश। नगर प्रवेश में तत्पुरुष समास है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित मुहावरे का सही अर्थ दिए गए विकल्प में से चुनिए। घुटने टेक देना। आपको बताना है कि घुटने टेक देना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हार मान लेना। घुटने टेक देना मतलब हार मान लेना। अगर हम इसे वाक्य में प्रयोग करें तो हो जाएगा राम के शक्ति के आगे रावण ने घुटने टेक दिए। अगला प्रश्न देखते हैं। कविंद्र शब्द में कौन सी संधि है? कविंद्र शब्द में कौन सी संधि है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दीर्घ स्वर संधि। कविंद्र में दीर्घ स्वर संधि है। कविंद्र का अगर हम लोग संधि विच्छेद करेंगे तो होगा कवि जोड़ इंद्र। यहाँ पर ई और ई मिलकर दीर्घ ई में परिवर्तित हो जाते हैं। जब ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ के पश्चात में यदि ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ आए तो दोनों मिलकर दीर्घ आ ई उ स्वर में परिवर्तित हो जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। आपको यहाँ पर खाली स्थान में भरना है। जन चेतना का अर्थ है जनतंत्र को डैश आधार देना। ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं चार, आपको इनमें से फिल करना है कि खाली स्थान में क्या आएगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी व्यापक। जन चेतना का अर्थ है जनतंत्र को व्यापक आधार देना। अगला प्रश्न देखते हैं। सजावट शब्द में प्रत्यय है। आपको बताना है कि सजावट शब्द में कौन सा प्रत्यय है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आवट। सजावट में आवट प्रत्यय है। अगला प्रश्न देखते हैं। निर्विमान में उपसर्ग है। आपको बताना है कि निर्विमान में कौन सा उपसर्ग है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए निर। अगला प्रश्न देखते हैं। ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख संत कवि का नाम है। ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख संत कवि का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कबीरदास। अगला प्रश्न देखते हैं।
आपको यहाँ पर एक वाक्य लिखा गया है, क्षमा कीजिए मैं कल नहीं आ पाऊँगा क्योंकि मैंने कानपुर जाना है। आपको बताना है कि इस वाक्य के किस भाग में त्रुटि है या फिर ऑप्शन नंबर डी ये जो वाक्य है वो त्रुटि रहित है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर मैंने, मैंने जो लिखा है इस यहाँ पर मुझे होना चाहिए, तो सही जवाब हो जाएगा आपका क्षमा कीजिए मैं कल नहीं आ पाऊंगा क्योंकि मुझे कानपुर जाना है। अगला प्रश्न देखते हैं। यमुना यमुनोत्री से निकलती है, वाक्य में कौन सा कारक है? यमुना यमुनोत्री से निकलती है, इसमें कौन सा कारक है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपादान। देखिए दिए गए वाक्य में अपादान कारक है। अपादान अलगाव या अलग होने के भाव को प्रकट करता है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा शब्द पुल्लिंग है? आपको बताना है कि चार यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं, कौन सा जो है वो पुल्लिंग है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कछुआ। अगला प्रश्न देखते हैं। मैं और पर किस कारक का विभक्ति चिन्ह है? मैं और पर किस कारक का विभक्ति चिन्ह है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अधिकरण। अगला प्रश्न देखते हैं। श्याम राम को धक्का देता है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? श्याम राम को धक्का देता है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, द्विकर्मक। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। आपको बताना है कि व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण कौन सा है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राम। अगला प्रश्न देखते हैं। नदी शब्द में कौन सी संज्ञा है? नदी शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जातिवाचक। नदियों का नाम जातिवाचक संज्ञा का बोध कराता है। जातिवाचक संज्ञा से जो शब्द किसी प्राणी, पदार्थ या समुदाय के संपूर्ण जाति का बोध कराता है उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे नदी, पर्वत आदि। अगला प्रश्न देखते हैं। भक्त का बहुवचन शब्द है। भक्त का बहुवचन शब्द क्या होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भक्तजन। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर पूछ रहा है कि नहीं है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, साय। अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये थे हमारे थर्टी क्वेश्चंस। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you for watching. जय हिंद।